नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। पंजाब में कांग्रेस की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह है पार्टी की अंतर्कलह। पार्टी में कई अपने आप को सीएम पद का उम्मीदवार और दावेदार मानते रहे हैं, जो इस समय कैप्टन अमरिंदर सिंह की जगह मुख्यमंत्री बनाए गए हैं चरणजीत सिंह चन्नी, वो तो जाहिर है चाहेंगे ही कि वही मुख्यमंत्री बने चुनाव के बाद भी अगर जनादेश मिल जाता है। और राहुल गांधी ने उनकी ये मुराद पूरी करने के संकेत भी दे दिए हैं, क्योंकि लुधियाना में उन्हीं को सीएम पद का चेहरा बनाया गया है। अब नवजोत सिंह सिद्धू ने, सुनील जाखड़ ने वहां जहां ये घोषणा हुई वहां तो स्वीकार कर लिया कि कांग्रेस नेतृत्व का जो भी फैसला है वो हमें स्वीकार है, लेकिन उसके बाद सुनील जाखड़ ने सक्रिय राजनीति से अलग होने का फैसला कर लिया और नवजोत सिंह सिद्धू सिद्धू ने अमृतसर के बाहर पूरे पंजाब में कहीं भी प्रचार का कार्य छोड़ दिया है। जी हां, वो प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं और जैसे दूसरे दलों में प्रदेश अध्यक्ष पूरे प्रदेश में घूम घूम करके पार्टी के लिए प्रचार करते हैं, उनकी पार्टी की सरकार ने पिछले पांच साल में कौन-कौन से काम किए हैं, उन विकास कार्यों के बल पर वोट मांगते हैं। आगे का एजेंडा, आगे का जो कार्यक्रम है, जो घोषणाएं हैं, उन पर वोट मांगते हैं, लोगों से कहते हैं कि हम ये ये काम करेंगे पूरे प्रदेश में। वैसा नवजोत सिंह सिद्धू नहीं कर रहे हैं। नवजोत सिंह सिद्धू अमृतसर ईस्ट सीट तक अपने आप को सीमित कर चुके हैं। जहां से उनको टिकट मिला है, जिस सीट पर वो लड़ रहे हैं, वो केवल उस पर घर-घर जाकर के प्रचार कर रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं। अमृतसर से बाहर वो निकल ही नहीं रहे हैं। और ये कांग्रेस नेतृत्व के लिए एक बड़ा झटका है, एक बड़ा संकेत भी है। वैसे तो नवजोत सिद्धू के जो करीबी हैं, उनका कहना यह है कि अगर राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा ये चाहते हैं कि नवजोत सिद्धू पंजाब का चेहरा ना बने, यानी पंजाब में मुख्यमंत्री ना बने, तो फिर नवजोत सिद्धू क्या गलत कर रहे हैं अपने आप को अमृतसर ईस्ट की सीट तक सीमित रख करके। और वैसे तो लुधियाना की उस सभा में जहां राहुल गांधी ने चरणजीत चन्नी को सीएम का चेहरा घोषित किया था, वहां तो सिद्धू ने भी, सुनील जाखड़ ने भी, बाकी लोगों ने भी सहमति व्यक्त कर दी थी, कह दिया था कि जो हाई कमान का फैसला वो सिर माथे पर। लेकिन उससे पहले भी और उसके बाद भी दो घटनाएं और हुई हैं। एक तो उत्तराखंड के लिए जो 30 स्टार प्रचारकों की सूची कांग्रेस ने जारी की है, उसमें सिद्धू का नाम नहीं था, उसमें चरणजीत सिंह चन्नी का नाम था। फिर उत्तर प्रदेश के लिए भी 30 स्टार प्रचारकों की सूची जारी हुई, उसमें भी चरणजीत चन्नी तो थे, नवजोत सिंह सिद्धू नहीं थे। और सिद्धू जिन्होंने कैप्टन अमरिंदर सिंह को कुर्सी से चलता करवाया हो, हालांकि मर्जी तो 10 जनपद की ही थी, सिद्धू तो केवल टूल बने हुए थे, सिद्धू, हरीश रावत, इसके अलावा यही चरणजीत सिंह चन्नी, सुखजिंदर सिंह रणधावा, कई लोग, कई चेहरे 10 जनपद की जो एक साजिश थी कैप्टन अमरिंदर सिंह को कुर्सी से उतारने की, उसमें सहयोग कर रहे थे। और नवजोत सिद्धू तो प्रमुख टूल थे। इनको उम्मीद थी कि कैप्टन अमरिंदर सिंह को एक बार अगर मुख्यमंत्री पद से चलता कर दिया तो उसके बाद 10 जनपद की नज़दीकी के चलते उनके मुकाबले कौन आएगा पंजाब में। लेकिन चूंकि ये प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बनाए जा चुके थे, तो ये नहीं हो सकता था कि सारे पद, सारे अवसर इनको ही उपलब्ध कराए जाएं। तो कांग्रेस नेतृत्व ने सोचा, और तब तक इनके कुछ-कुछ बयान आ चुके थे, ईंट से ईंट बजा दूंगा अगर मुझे पावर नहीं दी गई, और कुछ और चीज़ें भी इस बीच डेवलप हो चुकी थी। तो 10 जनपद ने सोचा कि एक दलित समुदाय के व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाया जाए, जट सिख प्रदेश अध्यक्ष और दलित चेहरा मुख्यमंत्री, एक कॉम्बिनेशन बन जाएगा। मालवा में चूंकि जट सिख और दलित काफ़ी हैं, तो मालवा जहां 69 सीटें हैं, वहां से अगर कांग्रेस को फिर से ताकत मिल गई 2017 की तरह, तो सरकार बनाने में ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी।
और कांग्रेस नेतृत्व अकाली दल का जो कॉम्बिनेशन है, यानी अकाली दल और बहुजन समाज पार्टी का जो गठबंधन है, उसकी भी काट ढूंढना चाहता था। और अरविंद केजरीवाल की जिस तरीके से संभावनाएं बन रही हैं सबसे बड़े दल के रूप में उभरने की, उसका भी रास्ता रोकना चाहता था। और चूंकि भारतीय जनता पार्टी अकाली दल से अलग होकर के पहली बार अपने दम पर कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ मिलकर के लड़ रही है, सुखदेव सिंह ढींडसा के साथ मिलकर के लड़ रही है, तो उसकी कोई बहुत ज़्यादा संभावनाएं कांग्रेस या दूसरे दल देख नहीं रहे हैं। मीडिया भी उनको ज़्यादा गंभीरता से नहीं ले रहा है। हालांकि ज़मीन से जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि भारतीय जनता पार्टी को भी ठीक-ठाक वोट इस चुनाव में मिलने जा रहे हैं। लेकिन जो नवजोत सिंह सिद्धू की हसरतें थी पंजाब पर राज करने की, वो हसरतें तो धूल में मिल चुकी हैं। अब हाल में अगर हम देखें तो नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब में चुनाव प्रचार के लिए कहीं जा नहीं रहे हैं। आज 12 फरवरी हो गई है, 20 फरवरी को वहां पर मतदान होना है। चुनाव प्रचार के लिए अब केवल 6 दिन का समय बचा है। 18 फरवरी को चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा। कल प्रियंका गांधी वाड्रा अमृतसर जा रही हैं और उससे पहले नवजोत सिंह सिद्धू का एक बयान आया है कि हम सब एकजुट हैं, और उनकी पत्नी का बयान आया है कि अगर कांग्रेस नेतृत्व चाहेगा तो नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब में कहीं और चुनाव प्रचार के लिए जाएंगे। लेकिन चूंकि अब सीएम का चेहरा चरणजीत सिंह चन्नी है, तो ये नहीं होना चाहिए कि चरणजीत सिंह चन्नी तो अपने प्रचार में कुछ बातें कहें और नवजोत सिंह सिद्धू अगर पूरे पंजाब में जाएं, अमृतसर से बाहर भी, और वो कुछ और कहें, तो एक टकराव की स्थिति पैदा हो जाएगी। तो उसे टालने के लिए ही नवजोत सिद्धू कहीं नहीं जा रहे हैं। और ऐसा लगता है कि कांग्रेस नेतृत्व भी अब सिद्धू को ज़्यादा बहाव देने के मूड में नहीं है। आप जानते हैं कि कांग्रेस के भीतर भी, यानी इस 10 जनपद के भीतर भी जो 3 सदस्य हैं, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा, तो नवजोत सिंह सिद्धू प्रियंका वाड्रा के ज़्यादा करीब माने जाते हैं। प्रियंका वाड्रा उन पर ज़्यादा भरोसा करती रही है। लेकिन जिस तरह के बयान हाल में नवजोत सिंह सिद्धू के आए हैं, वो जो चने के पेड़ पर चढ़े हुए थे, जो कह रहे थे कि चीफ मिनिस्टर कौन होगा ये दिल्ली तय नहीं करेगी, पंजाब की जनता तय करेगी। अब लुधियाना में चन्नी का चेहरा राहुल गांधी द्वारा घोषित किए जाने के बाद से नवजोत सिंह सिद्धू को शायद इस बात का एहसास हो गया होगा कि वो एक बिल्ली से ज़्यादा कुछ नहीं है। हंटर किसके हाथ में है, ये उनको एहसास हो गया होगा और हंटर चलाने वालों ने ये इनको संकेत दे दिए कि मेरी बिल्ली और मुझे ही म्याऊ वाली स्थिति चलने वाली नहीं है। और शायद ये कांग्रेस की और दस जनपद परिवार की रीति नीतियों से, इनके अहंकार से परिचित नहीं है। अगर परिचित होते, अवगत होते तो इस तरह से हर बात में ब्लैकमेलिंग की भाषा नहीं बोलते। याद करिए, जब चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री बन गए तो डीजीपी कौन लगे? इसके लिए भी नवजोत सिद्धू ही एडामेंट थे कि जो मेरी पसंद का है उसको डीजीपी लगाइए। मंत्रिमंडल में कौन कौन शपथ लेगा, ये सिद्धू चाहते थे कि उनकी पसंद को तरजीह दी जाए। महाधिवक्ता कौन लगे, ये सिद्धू तय करने की कोशिश कर रहे थे। वो भूल गए थे कि वो मुख्यमंत्री नहीं है, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं। सारा फैसला चन्नी और दस जनपद के विचार विमर्श से तय हुआ था, लेकिन इन्होंने इस्तीफा दे दिया जब इनकी पसंद के डीजीपी महाधिवक्ता नहीं लगे और अमरिंदर सिंह मंत्रिमंडल के चार उन चेहरों को भी दोबारा शपथ दिला दी गई जिनका ये विरोध करते आ रहे थे। उन पर कई तरह के आरोप लगा रहे थे, जैसे विक्रमजीत सिंह मजीठिया पर लगाते थे। और बाद में जब इनको एहसास हुआ कि कांग्रेस में अलग थलग पड़ जाओगे और कोई मनाने वाला भी नहीं है कि भाई आप इस्तीफा वापस ले लो, तो इसके बाद इन्होंने लखीमपुर खीरी में जाकर के भूख हड़ताल का नाटक नौटंकी किया। उसके बाद इनको संदेश भेजे गए और ये सहज रूप से मान गए। हालांकि डीजीपी चेंज हुए, महाधिवक्ता चेंज हुए, लेकिन उसके बाद भी सिद्धू के समझ में आया नहीं। तो कांग्रेस नेतृत्व ने इनको बड़ा झटका दे दिया चन्नी को मुख्यमंत्री के तौर पर पेश करके। ये इस बात की जिद कर रहे थे शुरू से ही कि इन्हें ही मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित किया जाए। जब से नहीं किया गया है, चन्नी को बनाया गया है, तब से चुप होकर के बैठ गए हैं और अपने आप को अमृतसर ईस्ट की सीट तक सीमित कर लिया है, जहां से ये चुनाव लड़ रहे हैं। और शायद अकाली दल के नेता सुखबीर सिंह बादल की ये चाल कामयाब हो गई कि इनको अमृतसर में ही बांध कर रख दिया जाए। सुखबीर सिंह बादल ने अपने साले पूर्व मंत्री विक्रमजीत सिंह मजीठिया को इनके खिलाफ चुनाव मैदान में उतार दिया। तो इन्होंने कहा कि वो एक ही सीट पर लड़ें, सिद्धू ने, तो उन्होंने मजीठा से अपना नॉमिनेशन दाखिल नहीं किया, अपनी पत्नी का करवा दिया और अब अमृतसर ईस्ट सीट पर इनको टक्कर दे रहे हैं। और केवल विक्रमजीत सिंह मजीठिया या सुखबीर सिंह बादल ही नहीं, अब तो चरणजीत चन्नी भी नहीं चाहते कि वहां से नवजोत सिद्धू जीत करके विधानसभा पहुंचे, क्योंकि अगर ये जीत गए तो ये मुख्यमंत्री पद पर फिर दावा ठोक सकते हैं अगर कांग्रेस को फिर से जनादेश मिल गया तो। अरविंद केजरीवाल भी नहीं चाहते। कैप्टन अमरिंदर सिंह तो पहले ही घोषणा कर चुके हैं कि ना इनको मैं जीतने दूंगा ना मुख्यमंत्री बनने दूंगा। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जो कह रहे थे, एक काम तो हो चुका, मुख्यमंत्री का चेहरा तो इनको कांग्रेस ने घोषित नहीं किया। अब बात यह है कि ये अमृतसर ईस्ट से जीत भी पाते हैं या नहीं जीत पाते हैं। राजनीति में क्या है? राजनीति में आप जितने दोस्त बनाएंगे उतना ज़्यादा सफल होंगे। नवजोत सिंह सिद्धू ने दुश्मन ज़्यादा बनाए हैं, हर दल में इनके दुश्मन हैं, इनकी पार्टी के भीतर भी इनके दुश्मन हैं। यहाँ तक के जो गृह मंत्री हैं रणधावा, उनसे इनकी नहीं बनती, चन्नी से इनकी नहीं बनती, सुनील जाखड़ से इनकी नहीं बनती। जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं आठ, उनमें से पांच सिद्धू को बिल्कुल पसंद नहीं करते। तो बहुत बड़ा वर्ग है वहां कांग्रेस के भीतर भी और कांग्रेस के बाहर भी, जो सिद्धू को उनका चेहरा देखना ही पसंद नहीं करते हैं। तो अमृतसर में चुनाव लड़ रहे हैं, इनकी पत्नी इनकी बेटी भी लगी हुई है इनको जिताने के लिए। इनकी पत्नी और इनकी बेटी के बयान भी इस बीच आए हैं, जिनसे यही एक संकेत मिलता है, एक संदेश मिलता है कि जैसे वो तो बिल्कुल तैयार बैठी थी कि कांग्रेस नेतृत्व इनको चेहरा घोषित करेगा और उसके बाद जो मैंने भजन लाल का एक किस्सा सुनाया था आपको कल के वीडियो में, वो हो जाएगा। लेकिन कांग्रेस नेतृत्व ने दस जनपथ ने सिद्धू और उनके परिवार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। अब अमृतसर ईस्ट के लोगों को भी संदेश मिल गया है कि ये मुख्यमंत्री नहीं बन रहे हैं, तो इनको ना उस तरीके से डोनेशन मिलेंगे, ना उस तरीके से पब्लिक का समर्थन मिलेगा कि भाई अमृतसर ईस्ट की सीट से जीतने वाले नवजोत सिद्धू सीएम बनने वाले हैं। और जितने भी दूसरे दल हैं और यहाँ तक कि इनके सीएम चरणजीत सिंह चन्नी, पूरा शासन प्रशासन, वो अब इनको जीतने में बिल्कुल मदद नहीं करेगा, बल्कि वो तो चाहेंगे कि हार जाए ताकि आगे के लिए मुसीबत ही खत्म हो जाए। इसलिए सिद्धू जो है वो एक तरीके से कोप भवन में हैं, कहीं जा नहीं रहे हैं प्रदेश अध्यक्ष होने के बावजूद। अब कल प्रियंका गांधी वाड्रा पहुंच रही हैं अमृतसर, देखते हैं उसके बाद ये सक्रिय होते हैं, पंजाब के दूसरे हिस्सों में जाते हैं या नहीं जाते।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।